आप यहां नारे भाजी करने आते हैं ये नारे भाजी का इस्तान है प्रश निकाल समय के अंदर आप सदर निकला जाते ही वैसत अच्छी नहीं है कॉंग्रेस के पुर्वध्यक्च राउल गांदी की संसत सदस्ता बहाल होते ही राउल गांदी संसत पहुँचे संसत पहुँच कर राउल गांदी अपने सीट पर बैठे जैसे ही लोकसवा की कारवाई शुरू हुई वैसे ही राउल गांदी जिन्दाबाद के नारों से संसत गुझ उठा राउल गांदी के संसत में वापसी से पुरे विपक्ची गडबंदन के नीता काफी खुश हुए इसी खुशी में उन्होंने जम कर राउल गांदी जिन्दाबाद के नारे लगाए विपक्ची गडबंदन दलों के निताओं द्वारा लगा तार नारे न लगाने से लोकसव तो यहारं टाइमस में जो है भरवान म के दो फोर बंढ जी सिरी राजनका एकरवाज टिन वां छिवाइबाज हुआ राजन दर्वाज लससाइर हुआ भाई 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 लिए मधाज मन्य मंत्री जी अध्र्ची मानने मंत्री जी ने उत्तर दिया है उसके उनुसार शे परिपत एको परिपत थीम के अंतर का स्यूक्रिट किये गए हैं उत्तराखंड में हैं तेलंगाना केरला मिजोरम मत्यप्रदेश और जारकंड लेकिन उत्तर प्रदेश का इसमें एक भी सर्कृट नहीं है तो मैं यह जानना चाहता हूं माने मंत्रीजी से कि यह जो इको एक ठीड है इसका चेन किस आधार पर जिया जाता है क्या केंदर सरकार अपने स्तर पर करती है या प्रदेश सरकार के द्वारा भेजे गए प्रसाव के आधार पर करती है और उत्तर प्रदेश आ faço अंदर कोई भी क्यों नहीं है जोगि को टूरिजम की द्रक्टिशी से उत्तर परदेश के अंदर बहुत ऐसी संभावनाइघं जिनक और įह सी जोद्ध में में कि शाबल किया जा सकता है कि आत्यक्षी जी मा हमानी संधर्सी ने जो पार्सप पूछा कि एको टूरिजम उत्तरव पदेश में एकी प्रोजेक्ट दिया नहीं है। सर मैं कहना चाहता हूं कि टूरिजम को उसका इस्वार्ट स्ट्रक्चर खड़ा करना यह राज्य सरकार का काम होता है टूरिजम मिलिश्री का वहां का काम होता है और इसको साइनसली मदद करना आप सदन निचलाना चाहतें यह नारे बाजी का इस्तान है प्रस्ट निकाल समय के अंदर आप सदन निकलाना चाहते हैं वेसत अच्छी नहीं है पिर माने सदेशों जाग रहा करता हूँ, ये सदन नारे बाजी के लिए नहीं है, सदन में प्रश्णकार महत्पुन समय होता है, आप चर्चा कराएं, समवात करें, इस महत्पुन विशे पर आप सरकार की जवाब देते कर सकते हैं, आप यहां नारे बाजी करने आते हैं बता दे, उच्चतेम नियाले से राहत मिलने के बाद, राहूल गांधी की लोकसभास सदस्ता आज बहाल कर दी गई, जिसके बाद कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी संसत भौन पहुंचे, उनके संसत भौन पहुंचने पर विपक्ची दलों की नेताओं ने जोरदार स्व पाल यादो, संज्या राहूत, तिर्ची सिवा प्रमोत तिवारी और अन्य नेताओं ने उनका जम कर स्वागत किया, एस सभी नेता जम कर राहूल गांधी जिंदा बाद और इंडिया इंडिया के जम कर नारे लगा रहे थे, इसके साथी कॉंग्रेस ने एक दूसरे को पिटा महात्मा गांधी की प्रटिमा के पास गए और उनको नमन किया, राहूल गांधी की संसत सदस्टा वापिस होने के बाद अब माना जा रहे कि राहूल गांधी केंद्र की मोधी सरकार के खिलाप लाए गए, अब विश्वास प्रस्ताव की चर्चा में सामिल हो सकते ह ज्यादा संभावना इस बात की है कि राहूल गांधी कल ही विपक्स की तरफ से अविश्वास प्रस्ताओं पर चर्चा के सुरुवाद कर सकते हैं हलाकि इस संभन में अंतिम फैसला राहूल गांधी को ही करना है पते प्रधान मंतिर नैंद मोदी पर अविश्वास प्रस्ताओं पर चर्चा का जबाब दस तारिक को दे सकते हैं ऐसे में लोकसभा के पटल पर अबिस्वास प्रस्ताव पर चर्चा के दवरान एक बार फिर से प्रधान मंत्री नैंद मोधी और राहूल गांधी आमने सामने होंगे और एक दूसरे पर राजनीतिक हमला करते नजर आ सकते हैं